सभी को ट्रिक सेंटर की ओर से गुड मॉर्निंग। चलिए अगला हम टेस्ट सीरीज का सवाल को लेके चलते हैं। जो क्वेश्चन पेपर ले जाते हैं घर पे या फिर टेस्ट देते हैं उसके पास तो सवाल होगा ही होगा, और जिसके पास सवाल नहीं है हम सवाल लिख देते हैं, सवाल को समझाने में सहूलियत होगा, तो इससे भी आप समझ सकते हैं। आपके यूट्यूब चैनल पर टी आर एक्स टू जो भी क्वेश्चन पेपर लिखते ले जाते हैं उस पर कोड ज़रूर लिख देंगे टी आर एक्स टू, जिसके पास क्वेश्चन पेपर है, ताकि आप जब भी क्वेश्चन को बनाइए तो आपको दिक्कत होगा तो वीडियो निकाल के देख सकते हैं। चलिए हम सवाल को बनाते हैं। सवाल देखिए, सवाल दिया जा रहा है कि राज चार दिन में एक काम को कर सकता है। राज चार दिन में एक काम को कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। रोहन उसी काम को पाँच दिन में कर सकता है। रोहन आर ओ एच कर देते हैं, पाँच दिन में कर सकता है। ऋषि इसी काम को नौ दिन में करता है, आर आई कर देता है। ऋषि इसी काम को नौ दिन में करता है। अब बोला जा रहा है यदि वे एक साथ काम करना स्टार्ट करें और उन्हें तीस सौ तीस रुपया और उन्हें तीस सौ तीस रुपया का भुगतान किया गया हो तो राज का हिस्सा क्या होगा। कहानी का मतलब तीन आदमी है आपके पास। राज जो है चार दिन में काम को पूरा कर सकता है और रोहन पांच दिन में पूरा कर सकता है। अब यहां पर बोलता है ऋषि नौ दिन में पूरा कर सकता है। अगर तीनों काम करें और इसके लिए तीस सौ तीस रुपया देंगे हम, तो उसमें से राज का हिस्सा क्या होगा, राज को कितना मिलेगा। मतलब तीन आदमी है और तीनों ने मिलकर एक काम करना स्टार्ट किया और काम करना स्टार्ट करने के बाद तीनों मिलाकर ठेकेदारी, जैसे ठेकेदारी होता है किसी को ठेका दे देता है, बोलता है कि इतना काम कर दिए, तीनों मिलकर, चारों मिलकर, पांचों मिलकर, हमको कोई मतलब नहीं है, हम इतना रुपया हम आपको देंगे, आपको जैसे बांटना है बांट लिए, तो वही ठेकेदारी है। तो ये टाइम एंड वर्क का सवाल है, इसको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले एलसीएम समावर्त लघुत्तम समावर्तक निकाल लेते हैं, यानी एलसीएम निकाल लेते हैं। चार पाँच नौ का लघुत्तम समावर्तक एक सौ अस्सी होगा, आप निकाल सकते हैं। अब करना क्या है कि एक सौ अस्सी रुपया कमाना है। अगर ए को अकेला यानी आर को अकेला कमा कमाने के लिए दिया जाए तो यह समय कितना लेगा, एक सौ अस्सी को चार से डिवाइड कर देते हैं, यानी पैंतालीस दिन में यह पूरा कर लेगा, ठीक है। और रोहन को काम करवाना स्टार्ट करें तो एक सौ अस्सी बटा पाँच करेंगे तो यह छत्तीस दिन में टोटल करेगा। और ऋषि को करेंगे तो एक सौ अस्सी बटा नौ करते ये बीस दिन में करेगा। ऐसे कर लेते, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान है। अब उसके बाद यहां पर हमको करना क्या है कि तीनों मिलाकर तीस सौ तीस रुपया दिया है, तो तीस सौ तीस रुपया तीनों मिलाकर है, तो तीनों मिलाकर यहां कितना होगा, एक सौ एक हो जाएगा। छः पाँच ग्यारह हो गया, ग्यारह के एक, बाकी एक हो गया। चार तीन सात दो नौ, एक दस, एक सौ एक, यानी तीनों मिलाकर है तो तीनों मिलाकर डिवाइड कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमको पूछा जा रहा है कि इनमें से राज का हिस्सा क्या होगा, तो राज का हिस्सा देख लीजिए, राज का हिस्सा कितना 45, बस इस 45 से आप गुना कर दिए, आपका आंसर हो जाएगा। देखिए तीन बार में कटेगा, इसको तीन बार में काट सकते हैं, एक जीरो हो गया, तीस हो गया। अब इसको 45 गुना तीस हम करेंगे, 45 गुना तीस करेंगे, 45 गुना तीस करने के बाद इसको हल करते हैं, चार पाँच तिया पंद्रह, पाँच बाकी एक, चार तिया बारह, एक तेरह। अब ये जीरो बैठ जाएगा, यानी तेरह सौ पचास रुपया राज को मिलेगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। बस ये आपका आंसर भी हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में ये सवाल आ गया होगा, नहीं तो एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा आगे पीछे करके। कोई भी सवाल देखिए, हम लिख रहे हैं सवाल इसलिए ताकि आप एक दो बार इसको देख लीजिएगा तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा। चलिए अगला सवाल हम लेके चलते हैं। अगला सवाल आपको हम दिखाते हैं कि सवाल क्या है। चलिए इस सवाल को देखते हैं, जो कि सवाल नंबर 42 में है आपका, वो 41 का था या 42 का है। इस सवाल को देखना है कि सवाल कैसे बनेगा। दिया जा रहा है कि छह दिनों में छह पुरुष और बारह महिला, यानी छह पुरुष, छह पुरुष लिख दिए और, और मतलब जोड़, बारह महिला, महिला मतलब वोमेन ले लेते हैं, किसी काम को छह दिनों में। देखिएगा ध्यान से, छह पुरुष और बारह महिला किसी काम को छह दिन में। उसके बाद बोलता है दस दिनों में, दस दिनों में तीन पुरुष और आठ महिलाओं द्वारा, यानी दस दिनों में बोला तीन पुरुष और आठ महिला द्वारा दस दिन में, ठीक है। तो हमको पूछा जा रहा है कि तो बताना है आपको अट्ठारह पुरुष और बारह महिला इस काम को कितने दिन में, अट्ठारह पुरुष और बारह महिला, अट्ठारह पुरुष को एम लिख देते हैं क्योंकि एम से डिनोट इसमें कर रहे हैं तो एम लिख देते हैं। तो बोला जा रहा है कि अट्ठारह पुरुष और बारह महिला इस काम को कितने दिन में, कितना दिन के लिए एक्स ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहला काम इस तरफ वाले को बराबर करना होता है हमको, इस तरफ वाले को बराबर करना होता है छह पुरुष और बारह महिला। तो इसको करते हैं, यहां पर पहले लिख लेते हैं सिक्स एम प्लस बारह डब्ल्यू कितने दिनों में, छह दिन में। एम वन गुना D one equal to M two Guna D two, three M plus eight W into कितना दस। इसको लिखेंगे, काट सकते तीन बार में, इसको काट सकते पांच बार में, तो अट्ठारह एम प्लस छत्तीस डब्ल्यू बराबर पंद्रह एम प्लस चालीस डब्ल्यू। एक तरफ कर लेते हैं, यहाँ थ्री एम हो जाएगा बराबर फोर डब्ल्यू हो जाएगा, उस तरफ लेके चले जाएंगे। अब यह रिलेशन आपका आ गया, तो इस रिलेशन का प्रयोग हमको करना है।
तो हमको बोला जा रहा है कि 18 एम और 12 डब्लू कितने दिनों में, तो 18 एम और 12 डब्लू कितने दिनों में, कितने के लिए एक्स हो गया। ऊपर दोनों में से किसी एक को लेते हैं, सिक्स एम प्लस बारह डब्लू इंटू सिक्स ले लिए। आप नीचे वाला को भी ले सकते हैं, जिसको लेना है ले सकते हैं। अब इसको हल करते हैं। देखिए थ्री एम बराबर फोर डब्लू, तो थ्री एम बराबर फोर डब्लू, तो यहाँ एम का मान लिख सकते हैं या डब्लू का भी मान लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत नहीं है। एम का मान क्या हो जाएगा, फोर डब्लू बटा तीन हो जाएगा, फोर डब्लू बटा तीन लिख दिए प्लस बारह डब्लू इंटू एक्स हो जाएगा। अब इसको यहाँ एम का मान आप लिख सकते हैं क्या, फोर डब्लू बटा तीन प्लस बारह डब्लू इंटू एक्स हो जाएगा। देखिए डब्लू डब्लू दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा, इसको सिक्स बार में काट सकते हैं, सिक्स बार में कटेगा चौबीस यहाँ जाएगा, चौबीस बार छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस एक्स बराबर इसको दो बार में काट सकते हैं, आठ हो गया, बारह आठ बीस हो जाएगा, बीस एक्स हो गया। बस एक्स का मान निकालना, चार से काटेंगे नौ बार में ये कट जाएगा, ये पाँच बार में कट जाएगा, तो एक्स बराबर आपका हो जाएगा नौ बटा पाँच। इसको लिख सकते हैं एक पूर्णांक चार बटा पाँच, एक पूर्णांक चार बटा पाँच आपका आंसर हो जाएगा। कोई भी ऑप्शन आपका इसे नहीं दिख रहा है, नौ बटा पाँच, एक पूर्णांक चार बटा पाँच आपका आंसर होगा। कहीं भी आंसर आपका दिख नहीं रहा है, ऑप्शन नहीं दिख रहा है, एक बार सवाल हम देख लेते हैं, उसके बाद फिर आपको हम बताते हैं। देखिए एक बार फिर से ऊपर से समझ लेते हैं। सवाल में यहाँ दिया जा रहा है कि सिक्स एम और बारह डब्लू छः दिनों में इसको लिख लिए, और थ्री एम आठ डब्लू यहाँ पर दिया दस दिनों में इसको हल कर लिए, ये रिलेशन आ गया। तो यहाँ से एम बराबर हम लिख सकते हैं चार डब्लू बटा तीन हो जाएगा। तो हमको पूछता है अट्ठारह पुरुष और बारह वोमेन कितने दिनों में, कितना के लिए एक्स हो गया। अब ऊपर दोनों में से किसी को ले सकते हैं, इसको हम लिए तो सिक्स एम प्लस बारह डब्लू हो गया, छः हो गया। अब इसको यहाँ अठारह एम के स्थान पर फोर डब्लू बटा तीन हो गया, फोर डब्लू बटा तीन आ गया, यहाँ लिख लिए। अब यहाँ एक्स है तो एक्स लिख दिए। अब यहाँ पर सिक्स हो गया, फोर डब्लू बटा तीन यहाँ मान रख, यहाँ रख दिया, यहाँ सिक्स होगा ना, तो यहाँ एक्स लिखा गया इसलिए सिक्स हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या करना है कि इसको काट दिया, यहाँ छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर सिक्स होगा, एक्स के स्थान पर सिक्स हो जाएगा। अब इसको तीन दूना तीन तीन नौ, तीन दूनी छः हो जाएगा, पाँच दूना दस हो जाएगा, यहाँ दस बटा तीन हो जाएगा, तो एक्स का मान दस बटा तीन आपका यही आंसर हो जाएगा। एक्स का मान दस बटा तीन हो जाएगा तीन पूर्णांक एक बटा तीन, जो कि आपका आंसर है यहाँ पर। यहाँ पर मिस्टेक हो गया था इसलिए आंसर हो। देखिए एक चीज ध्यान रखिए कि ये सवाल लंबा ही जाता है, लंबा ही बनाना पड़ता है, क्योंकि ये अपवाद स्वरूप है टाइम एंड वर्क का। जो स्टूडेंट टाइम एंड वर्क नहीं पढ़े होंगे हमसे तो थोड़ा सा दिक्कत होगा उसको।
तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप ध्यान से देख लीजिए, ये काम ही देगा। आप आगे जब चलेंगे तो आपको अच्छा लगेगा सवाल समझने में, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, जितना है उतना ही रहने दीजिए, जितना समझ में आ रहा है उतना ही समझिए, एक दो बार देख लीजिए, फिर सवाल क्लास में हम करेंगे टाइम एंड वर्क का, तो फिर दिक्कत आपको नहीं है। चलिए अगला सवाल हम लेके चलते हैं, अगला सवाल दिखाते हैं कि अगला सवाल आपका है क्या। देखिए सवाल इसमें कह रहा है कि समांतर पटरी पर विपरीत दिशाओं में दो ट्रेन 120 मीटर और 120 मीटर यहाँ पर है और 180 मीटर लंबी है, दो ट्रेनें 120 मीटर और 180 मीटर लंबी है, तो दूरी आपका हो जाएगा कुल मिलाकर 120 जोड़ 180 बराबर 300 मीटर। कोई दिक्कत नहीं है, दोनों को जोड़ लेंगे। अब उसके पैंसठ किलोमीटर और 35 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक दूसरे को पार करने में कितने समय के लेगी, विपरीत दिशा, तो विपरीत दिशा में तो जुटेगा, तो जुटेगा तो चाल हम जोड़ सकते हैं, क्योंकि ट्रेन चैप्टर में आप पढ़ें कि विपरीत दिशा में जब रहेगा तो उसका चाल जुटता है, तो इसको जोड़ देते हैं, यह 10 हो गया, ये 100 हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है। पैंसठ और पैंतीस, पाँच दूना पाँच, पाँच दस का शून्य बाकी एक, छः तीन नौ, एक दस हो जाएगा, यानी 100 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। तो हमको समय चाहिए, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल, तो दूरी आपका 300 हो गया, चाल ये किलोमीटर प्रति घंटा में मीटर प्रति सेकंड बनाने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना होता है, अठारह यहाँ कर दिए, जीरो जीरो ये कट जाएगा, इसको काटेंगे तो 10.8 मीटर प्रति सेकंड सेकंड हो जाएगा ना, समय है ना सेकंड, बस यही आपका आंसर हो जाएगा। इतना ही काम करना आपका आंसर बन जाएगा। क्योंकि ये टेस्ट है, इसमें स्पीड चलना पड़ेगा क्योंकि सवाल ज़्यादा रहता है। हमको टेस्ट के अलावा दूसरा चीज़ जब हम पढ़ाएंगे तो उसमें धीरे धीरे हम चलेंगे, टेस्ट वाले सवाल में थोड़ा सा स्पीड चलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। जिस स्टूडेंट को थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है तो एक दो बार वीडियो देख लेंगे तो आपको परेशानी नहीं होगा। चलिए अगले सवाल पर, अगला सवाल हम देखते हैं। देखिए इसका एच सी एफ ज्ञात करना, एच सी एफ ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले ये पॉइंट देखते हैं कि दो अंक के बाद है, दो अंक के बाद है, दो अंक के बाद है, तो अपने मन से सौ से गुना कर लेते हैं सब में, क्योंकि ये सीधा हो जाए। तो एक सौ से गुना करेंगे तो इसका पॉइंट खत्म होकर 84 हो जाएगा, एक सौ से गुना करेंगे इसका पॉइंट खत्म करेंगे एक सौ सैंतालीस हो जाएगा, यहाँ एक सौ से गुना करेंगे ये हो जाएगा दो सौ दस। क्या कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें से एच सी एफ निकालना है, तो एच सी एफ निकालना है तो सबका एच सी एफ निकाल लेते हैं। सबका एच सी एफ मतलब जो सब में कॉमन होता है वही एच सी एफ होता है। तो देखिए 21 इसमें भी है और 21 इसमें भी है, 21 से करेंगे इसमें तो 21 से काटेंगे तो ये आपका कट जाएगा। देखिएगा 21 से आप डिवाइड करोगे तो ये 7 बार में हो जाएगा, यानी 21 गुना सात एक सौ सैंतालीस लिख सकते हैं, इक्कीस गुना सात एक सौ सैंतालीस हो गया। इसमें इक्कीस गुना चार लिख सकते हैं, जो सब में कॉमन है उसको हम एच सी एफ बोलते हैं। इक्कीस सब में, इक्कीस हमने ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। अब एक सौ से हम एक्स्ट्रा गुना किए थे सब में, तो गुना किए थे तो एक सौ से लास्ट में भाग दे देंगे, एक सौ से लास्ट में भाग दे देंगे, आपका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट टू वन, बस यही आपका आंसर एस हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट टू वन, यही आपका आंसर तैयार हो जाएगा। एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा आगे पीछे करके, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अगले सवाल को दिखाते हैं। अगला सवाल क्या है आपका, अगला सवाल देखिए। देखिए ये सवाल का आता है कि एक उपकरण 30 सेकंड के बाद, तो 30 सेकंड हो गया, और दूसरा उपकरण है 32 सेकंड के बाद 32 सेकंड हो गया, बीप बीप करता है। और बोला जा रहा है कि पहली बार या 11 बजे बीप किया, पहली बार ये 11 बजे बीप किया, तो 11 बजे बीप किया तो फिर पूछता है दूसरी बार कितने बजे बजेगी, यानी टन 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 घंटे वाला जो है कितने बजे बजेगी। यह दोनों का लघुत्तम समावर्तक निकाल लीजिए एलसीएम। एलसीएम आपका 180, एलसीएम आपका 480 हो जाएगा। इसको हल करेंगे तो एलसीएम आपका 480 हो गया। अब 480 एलसीएम हो गया, यानी 480 सेकंड होगा कि ये 30 सेकंड है, 32 सेकंड है, यानी 480 सेकंड के बाद बिप बिप करेगा। तो 480 सेकंड को मिनट बनाने के लिए, मिनट बनाने के लिए 60 से डिवाइड करते हैं, तो 8 मिनट के बाद ये फिर से बजना स्टार्ट हो जाएगा। 11 बजे ये बजा था, 8 मिनट के बाद बजेगा तो हो जाएगा ग्यारह बजकर आठ मिनट आंसर हो जाएगा। इस तरह के सवाल में कुछ नहीं करना होता, बस लघुत्तम समावर्तक निकाल लीजिए। अब सेकंड में है तो मिनट बना लीजिए, बस जो समय दिया उसमें जोड़ लेते हैं, आंसर हो गया। समझ में आ चुका है आपको। सवाल बोल रहा है कि एक उपकरण 30 सेकंड के बाद एक बार भी बजता है और दूसरा उपकरण 32 सेकंड के बाद एक बार बजता है, तो सुबह 11 बजे ये बजना स्टार्ट किया तो अगली बार कितने बजे बजेगा। लघुत्तम समावर्तक निकालना है, उसको मिनट में बनाना है, बस टाइम में जोड़ देना, आंसर हो गया। टाइप को याद रखना है, टाइप याद रखेंगे तो आपका सवाल तैयार हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पर बढ़ते हैं। अगले सवाल आपको हम दिखा, देखिए सवाल बोला जा रहा है कि कौन सी सबसे बड़ी संभव लंबाई का उपयोग 16 मीटर 25 सेंटीमीटर और 22 मीटर 75 सेंटीमीटर, 29 मीटर 25 सेंटीमीटर मापने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। यानी कहने का मतलब ये एलसीएम एचसीएफ का सवाल है। बोला जा रहा है कि कौन ऐसा लंबाई का माप होना चाहिए ताकि आप 16 मीटर 25 सेंटीमीटर और 22 मीटर 75 सेंटीमीटर, 29 मीटर 25 सेंटीमीटर सबको नाप सके। इसको कौन नाप होना चाहिए। जैसे यहां पर बोलेंगे, यहां पर बोलेंगे कि इसमें 5 किलो दूध है, 5 केजी दूध है। इसमें हम बोलेंगे कि आधा केजी दूध है, यानी हाफ केजी दूध है। और इसमें हम बोलेंगे 50 केजी दूध है। और इसमें हम बोलेंगे कि एक पाव दूध है, यानी पावर दूध। हम बोलेंगे कौन नाप होना चाहिए जो सब दूध को नाप सके, टोटल दूध को नाप दे।
तो किस नाप से, पावा से नापोगे या आध किलवा से नापोगे या एक किलवा से नापोगे? आप बोलेंगे कि पाँच किलो दूध है, आधा किलो दूध है, पचास किलो दूध है और एक पाव दूध है। अगर पौवा से नापना हम स्टार्ट करेंगे तो पौवा से पचास किलो भी नाप सकते हैं, हाफ किलो भी नाप सकते हैं, पाँच किलो भी नाप सकते हैं, सब नापा जाएगा। अगर हम बोलेंगे आधा किलोवा से नापेंगे तो आधा किलो से नापेंगे तो क्या पावर नापाएगा क्या? नहीं नापाएगा। तो हम बोलेंगे कौन नाप होना चाहिए, तो अब बोलेंगे छोटा वाला नाप होना चाहिए। जो छोटा वाला नाप होता है उसे बोलते हैं एच सी एफ। तो सेम उसी प्रकार से यह सवाल बनाना है। सवाल बोला जा रहा है कि कौन ऐसा नाप आपका होना चाहिए जो तीनों नाप को नाप सके। तो सबसे पहला काम इसमें क्या होता है कि आप एक यूनिट में बनाना पड़ता है आपको, तो 16 मीटर 25 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर 1625 सेंटीमीटर डायरेक्ट हम लिख देंगे, क्योंकि मीटर को सेंटीमीटर में बनाने के लिए 100 से गुना करना पड़ता है, तो 1625 डायरेक्ट हो गया। अब यहाँ पर आ गया कि 2275 टोटल होगा, 2200 ये हो जाएगा, ये 75, 2275 हो जाएगा। अब यहाँ 2925 हो जाएगा, 2925 हो गया। अब इसका एचसीएफ निकालेंगे। एचसीएफ मतलब क्या, जो सब में कॉमन आ जाए, जो सब में मिलेगा उसी को हम बोलते हैं एचसीएफ। तो एचसीएफ आप इसका निकालेंगे, यानी गुणनखंड करके दिखे, देखेंगे तो आपका 325 आपका आंसर हो जाएगा, यानी 325 सब में दिखेगा, आपका आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे, अब बोलेंगे कि कैसे हम इसको चेक करेंगे। चेक करेंगे इसके हिसाब से 325 इसको काट रहा है, 325 इसको भी काटेगा, 325 इसको काटेगा, आपका आंसर हो जाएगा। बड़ा वाला से हम पहले स्टार्ट करते हैं, छोटा वाला से नहीं करेंगे, बड़ा वाला से स्टार्ट करेंगे। जो सब में कॉमन होता है वही आपका एचसीएफ हो जाता है, यानी 325 आपका आंसर हो जाएगा। और हम चैप्टर पढ़ाएंगे इसमें, जो नहीं पढ़े हुए हैं तो आराम से इसको समझ सकते हैं, जो नहीं पढ़े हैं, जो नहीं पढ़े हैं उसको हम पढ़ाएंगे तो फिर समझ में आ जाएगा। चलिए आगे हम देखते हैं, अगला सवाल आपको हम दिखाते हैं, अगला सवाल क्या है। देखिए ये सवाल में बोला जा रहा है, ध्यान से देखेंगे। बोला जा रहा है कि विक्रम 47 नंबर है, विक्रम के पास 8000 रुपया है, वह इस पैसे को साधारण ब्याज पर देता है, साधारण ब्याज पर देता है और 4 वर्षों के बाद यह दुगनी हो जाती है। तो यदि ब्याज की दर पिछले वर्ष से 3% अधिक हो, अधिक हो तो कितने वर्षों में यह दुगनी हो जाएगी, आपका ऑप्शन दिया गया। अगर इसको आप प्रोसेस से बनाते हैं तो आपको दिक्कत होगा, बनाने में टाइम लगेगा। तो आप इसको कैसे बना सकते हैं फटाफट, बिना प्रोसेस का इसको कैसे हल कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा। हम बताएं कि दुगना होने के लिए, दुगना होने के लिए 100% होगा, तो ब्याज से भाग देते हैं तो समय निकलता है और समय से भाग देते हैं तो दर निकलता है। तो हमको बोलता है कि 100 रुपया दुगना हो गया तो 100 हम लिख दिए। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि 4 वर्षों में, 4 से डिवाइड हम कर देते हैं, वर्ष से भाग देते हैं तो ये दर होगा 25% रेट से ये दुगना हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोलता है कि तीन प्रतिशत अधिक कर दिए, तीन प्रतिशत अधिक कीजिए मतलब अट्ठाईस प्रतिशत कर दिए, तो कितने वर्षों में यह दुगनी हो जाएगी? दुगना होने के लिए कितना? सौ परसेंट होता है, आपको पता है। तो कितने वर्षों में यह दुगनी हो जाएगी? तो वर्ष ज्ञात करने के लिए दर से डिवाइड देना पड़ता है। दर से डिवाइड कर दिए, अट्ठाईस से डिवाइड कर दिए, तो यह आपका वर्ष निकल जाएगा। इसको चार से काटेंगे या पच्चीस बार में काटेगा, चार से काटेंगे सात बार में काटेगा, पच्चीस बटा सात हो गया। बस इसको आप तोड़िए तो ये तीन पूर्णांक चार बटा सात हो जाएगा, सात या इक्कीस चार पच्चीस, बस यही वर्ष आपका आंसर हो जाएगा। आठ हजार का प्रयोग भी नहीं करना। और जो ये इसको साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज पढ़े हुए हैं हमसे, तो वो सवाल को पकड़ लिए होंगे। जो नहीं पढ़े हैं एक दो बार आगे पीछे वीडियो करके एकदम थोड़ा सा चलने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जो कुछ भी नहीं जानते हैं सवाल को देखते रहिए, देखते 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 आपको पकड़ में आ जाएगा। देखते रहना, चिंता नहीं करना, आप देखते रहिए सवाल को एक बार दो बार, क्योंकि हम इसको उतना डीप जाएंगे तो फिर सवाल बना ही नहीं पाएंगे, तो इसलिए स्पीड में थोड़ा चलना पड़ता है, तो फिर दिक्कत नहीं होगा। आगे हम चैप्टर पर आएंगे, तो ध्यान देना है। विक्रम के पास आठ हजार रुपया है, तो दुगना याद रखना है कि कोई भी चीज दुगना होता है तो उसमें सौ परसेंट की वृद्धि होता है। दर से भाग देते हैं तो समय मिलता है और समय से भाग देंगे तो दर मिलेगा। तो यहां पर आपको दिया गया है कि चार वर्ष में, वर्ष से हम भाग दिए तो हो गया पच्चीस परसेंट, वर्ष से भाग देते हैं तो दर निकला, ये दर हो गया। अब दर बोलता तीन परसेंट बढ़ा दीजिए, तीन परसेंट बढ़ा दीजिए मतलब अट्ठाईस कर दीजिए, तो ये दुगना कितने वर्षों में होगा? तो दुगना के लिए क्या सौ तो होता है, सौ हो गया। तीन गुना के लिए दो सौ होगा, चार गुना के लिए तीन सौ होगा, पाँच गुना के लिए चार सौ होगा, आठ गुना के लिए सात सौ होगा। ये याद रखना पड़ता है, ये बेसिक क्लास में हम पढ़ाते हैं। अब यहाँ पर सौ हो गया, तीन परसेंट अधिक कर दिया तो दर को तीन परसेंट अधिक करेंगे तो अट्ठाईस हो गया। अट्ठाईस होने के बाद कितने समय में, समय ज्ञात करने के लिए तीन पूर्णांक चार बटा सात आपका आंसर हो गया। बस इतना ही काम करना है, आंसर बन गए। अगला सवाल हम लेते हैं, अगला सवाल आपको हम दिखाते हैं कि अगला सवाल है क्या। देखिए सवाल को देखेंगे, यहाँ पर सवाल बोला जा रहा है आपका कि रवि उन्नीसवें मैच में बिरानवे रन बनाता है, उन्नीसवें रन, उन्नीसवें मैच खेला और 92 रन बनाया, और इस प्रकार वह तीन रन औसत में तीन रन बढ़ा देता है। तो उन्नीसवें मैच के बाद उसका औसत रन क्या होगा? यह एवरेज का सवाल है, औसत का सवाल है। हम बताते हैं इसमें कि जिस मैच में रन बनाएगा उसको छोड़ के पिछला मैच लेना, पिछला मैच अठारह हो गया, जितने की वृद्धि करेगा तीन, तो तीन से गुना कर लीजिए, अठारह तिया चौवन, बस चौवन इसमें माइनस कर लीजिए, बारह में से चार गया आठ हो गया, यहाँ आपका आठ में से पाँच गया तीन, थर्टी एट आपका आंसर हो जाएगा। बस इतना ही कम करना है। यह औसत में सवाल हम पढ़ा चुके हैं, यह औसत चैप्टर का है। चलिए अगला सवाल हम लेके चलते हैं, अगला सवाल आप बनाइएगा। देखिए इस सवाल को देखेंगे आप, सवाल में दिया जा रहा है कि तीन संख्या एबीसी है, एबीसी ले लिए, तेरह अनुपात पंद्रह अनुपात सत्रह है, कोई दिक्कत नहीं है। यदि इन संख्या का योग 540 है, इन संख्या का योग 540 है मतलब जोड़ 540 है, तो जोड़ 540 ले लिए, कोई दिक्कत नहीं है। इन संख्या का योग मतलब सबका योग, सात पाँच बारह, बारह तीन कितना पंद्रह, पंद्रह के पाँच बाकी एक हो गया, एक दो तीन चार पैंतालीस हो गया, इन संख्या का योग पैंतालीस हो गया, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तो आंसर हमको पूछता है, तो बी और ए, तो बी और ए का अंतर और सी और बी के अंतर का अनुपात क्या होगा। तो यहां पर बोला बी और ए का अंतर, बी और ए का अंतर कितना होगा दो, कोई दिक्कत नहीं, दो ले लिए। अब उसके बाद बोलता है कि अनुपात जो चाहिए हमको सी और बी के अंतर के बीच का भी अनुपात चाहिए, तो 540 बटा ये 45 रहेगा ही रहेगा, और यहां पर बी सी और बी, तो सी और बी के बीच का अंतर कितना हो गया, ये दो हो गया, तो दो हो गया तो यहां पर भी दो ले लीजिए अनुपात, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो आपका हो गया एक अनुपात एक, बस यही उत्तर हो गया, ये आंसर हो जाएगा, और कुछ नहीं करना है, एक अनुपात एक आपका आंसर हो गया। फिर से रिपीट कर लेंगे पीछे करके, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अगला सवाल एक चलते हैं, अगला सवाल आपको हम दिखाते हैं। देखिएगा इस सवाल को, सवाल में दिया जा रहा है कि उनचास सौ अस्सी रुपया में टीवी बेचने पर एक दुकानदार को सत्रह परसेंट की हानि होती है, तो सत्रह परसेंट की हानि हो गया तो सत्रह परसेंट हानि को क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर सत्रह एक सौ में घटा देंगे, एक सौ में आप सत्रह घटा दीजिए तो एटी थ्री हो जाएगा, सत्रह परसेंट हानि हो गया। तो क्रय मूल्य आप निकालिए, क्रय मूल्य कितने पर हो जाएगा सौ पर, तो क्रय मूल्य सौ पर निकालिए, इसको हल करते हैं, इसको हल करने के बाद ये छः हजार आपका हो जाएगा टोटल, टोटल छः हजार हो जाएगा। तो इसका मतलब ये आपका हो गया क्रय मूल्य छः हजार, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। सबसे पहले यहाँ ध्यान देंगे आप कि यहाँ पर आपको दिया जा रहा है कि उनचास सौ अस्सी रुपया में टीवी सेट बेचने पर सत्रह परसेंट हानि होती है, सत्रह परसेंट हानि को तिरासी हम जानते हैं, तो उनचास सौ अस्सी में तिरासी हो गया तो क्रय मूल्य आपका सौ होता है, सौ पर हम चले गए। इस दोनों को छह बार में काट सकते हैं, ये साठ हो गया, अब यहाँ साठ और एक सौ छः हजार यानी क्रय मूल्य छः हजार हो गया। अब बोलता है कि छः हजार आठ प्रतिशत छूट देने के बाद पंद्रह परसेंट लाभ अर्जित करता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या है। तो क्रय मूल्य पर क्या होता है, लाभ हानि सटता है, हम पढ़ा चुके हैं, जो मेरे पास पढ़े होंगे तो उसको पता होगा, बस एक लाइन में आंसर है। तो आठ परसेंट का छूट, छूट तो ये बट्टा अंकित मूल्य पर होगा, तो क्रय मूल्य पर लाभ और हानि होता है, तो लाभ हानि कितना दिया पंद्रह परसेंट लाभ, तो पंद्रह परसेंट लाभ ऊपर ले लीजिए और आठ प्रतिशत छूट दिया, आठ परसेंट छूट को नाइन्टी टू लिख लेते हैं। तो बस इसको सोल्यूशन करना, आपका आंसर हो जाए तेईस पंचे तेईस चौके इसको काट सकते हैं, पंद्रह चौके साठ, ये पंद्रह सौ हो गया, पंद्रह पचे पचहत्तर सौ, बस यही आपका अंकित मूल आंसर हो गया, ये आंसर हो गया, और कुछ करना नहीं है। जो चैप्टर नहीं पढ़े तो थोड़ा दिक्कत होगा, क्योंकि ये टेस्ट का क्वेश्चन है, टेस्ट में थोड़ा स्पीड हम चलेंगे ही चलेंगे, फिर भी देखते रहिए। आगे हम अगले सवाल को लेकर चलते हैं। देखिए इस सवाल को देखें, इस सवाल में बोला जा रहा है फिफ्टी टू नंबर, सत्यार्थ और कुश की आयु का योग चौदह वर्ष है। सत्यार्थ को एस करते हैं, कुश को के करते हैं। आयु का योग, आयु का योग चौदह साल के बाद, चौदह साल के बाद उनकी वर्तमान आयु के दुगने के बराबर होगा, यानी चौदह साल के बाद जो होगा, ये वर्तमान में हम ले लिए, चौदह साल के बाद चलते हैं तो सत्यार्थ चौदह साल बढ़ेगा और कुश भी चौदह साल बढ़ेगा। उनकी वर्तमान आयु के दुगना बोला, दुगने के बराबर है तो दो से गुना इसमें आप कर दिए, बीच में इक्वल टू कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लेते हैं कि दो हो गया, एस प्लस के यहाँ पर हो जाएगा, अब उसके बाद एस प्लस के, एस प्लस के प्लस अट्ठाईस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बोला जा रहा है यदि वर्तमान में सत्यार्थ कुश से छह वर्ष का बड़ा हो, वर्तमान में सत्यार्थ कुश से छह वर्ष का बड़ा हो, सत्यार्थ जो है कुश से छह वर्ष का बड़ा है, तो अगर ये x हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, x plus छह हो जाएगा, दो यहां ले लिए। अब यहां पर ये, ये सत्यार्थ कुश से छह वर्ष का बड़ा तो ये x हो गया तो यहां पर हो जाएगा x plus छह हो जाएगा, ये चौबीस अट्ठाईस हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब इसका सॉल्यूशन करते हैं, यहां पर हो जाएगा क्या, टू एक्स होगा, दो दूना चार, एक्स प्लस बारह हो जाएगा। अब यहाँ पर यह टू एक्स आपका हो गया, अब उसके बाद क्या चौंतीस यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए इस तरफ लाएंगे तो यह टू एक्स हो गया, अब इधर बारह घटेगा, चौंतीस माइनस बारह हो गया, यह दो हो जाएगा और तीन में से एक गया कितना हो जाएगा दो, बाईस होगा, एक्स बराबर ग्यारह हो गया। अब एक्स बराबर ग्यारह हुआ, छः साल का ये बड़ा है तो छः साल का बड़ा है तो ये कुश कितने को हो जाएगा, ये कुश का वैल्यू हो गया ग्यारह। अब ये यहाँ हो गया सत्यार्थ का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक्स प्लस छः, ग्यारह छः सत्रह, बस यहाँ ग्यारह सत्रह का बस यही आपका आंसर हो जाएगा, ग्यारह और सत्रह, ग्यारह सत्रह आपका आंसर भी है, ऑप्शन भी है ग्यारह सत्रह, ग्यारह वर्ष सत्रह वर्ष, ग्यारह वर्ष और सत्रह वर्ष। ऑप्शन से भी ले सकते हैं, ऑप्शन आपके दिमाग में तो ऑप्शन को भी बैठा सकते हैं। चलिए अगले सवाल को लेकर चलते हैं, अगले सवाल आपको दिखाते हैं कि अगला सवाल आपका है क्या। देखिए इस सवाल को देखेंगे, सवाल में दिया जा रहा है कि दो नंबर, एक नंबर दो नंबर से बारह अधिक है, एक नंबर ए मान लेते हैं, एक नंबर दूसरा नंबर से बारह अधिक है, यानी ये x होगा तो ये x plus बारह हो जाएगा। अब बोलता है कि दोनों संख्या का औसत इक्कीस है, औसत इक्कीस है तो इक्कीस दूना बयालीस, क्योंकि आपको पता है कि दो गो संख्या है तो औसत गुना संख्या योगफल होता है, इक्कीस दूना बयालीस हो गया, तो ये टू एक्स बराबर हो जाएगा, इधर तीस हो जाएगा, तो एक्स बराबर कितना हो गया पंद्रह, तो एक्स बराबर पंद्रह हो गया, तो एक संख्या पंद्रह हो जाएगा और दूसरा संख्या पंद्रह प्लस बारह हो जाएगा, कितना सत्ताईस हो गया।
पंद्रह प्लस बारह सत्ताईस हो गया। अब बोला जा रहा है आपको कि प्रत्येक संख्या में तीन जोड़ा जाता है, तीन जोड़ा जाता है तो तीन इसमें भी जोड़ दिए, तीन इसमें भी जोड़ दिए, तब अनुपात पूछता है। या अट्ठारह हो गया, या तीस हो जाएगा, इसको काट सकते हैं तीन से, छः बार में काट सकते हैं, इसको दस बार में काट सकते हैं। ये हो गया तीन और ये पाँच, तीन पाँच का अनुपात आंसर हो गया, यही आंसर हो गया। इतना ही काम करना है, सवाल को पढ़ना है आपको, सवाल को पढ़ के समझना है कि आखिर का क्या रहा है। सवाल यदि आप समझ जाते हैं तो फिर सवाल बना सकते हैं आप। इसलिए हम बोलते हैं कि क्वेश्चन पेपर लेके जरूर जाइए, सवाल को मेरे बनाने से पहले दो तीन बार आप ट्राई कीजिए, कम से कम पढ़िए सवाल को कि कहता क्या है, उसके बाद फिर हम बनाएंगे तो आपको समझ में आ जाएंगे। क्योंकि नहीं क्वेश्चन पेपर रहेगा तो सिर्फ यहाँ देख के आप नहीं कर सकते, क्वेश्चन पेपर आपके पास होना चाहिए, सवाल देख के समझ के बनाइए तो फिर आपका सवाल तैयार हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को लेकर चलते हैं, अगले सवाल बनाते हैं। देखिए सवाल इसी प्रकार से है, ये आपको व्हाट ज्ञात करना है, ये क्या हुआ, ये नब्बे डिग्री है, ये अड़सठ डिग्री है, तो ये कौन बताना है। तो देख लीजिए ये अड़सठ हो गया तो केंद्र पर का कोण परिधि पर के कोण का दुगना होता है, ये अड़सठ हो गया तो ये थर्टी फोर हो जाएगा। अब आपको ये पता करना है ये त्रिभुज बन चुका है, इस प्रकार से त्रिभुज बनेगा तो त्रिभुज के तीनों कोण का एक योगफल 180 डिग्री होता है। 180 में ये 90 प्लस चौंतीस को हम घटा लेते हैं, आपका आंसर तैयार हो जाएगा। 180 हो गया, ये चार हो जाएगा, यहाँ पर नौ तीन नौ तीन बारह हो जाएगा, बस इसको घटा लेना है। 124 को घटा लीजिए, आपका यहाँ सात में से दो गया पाँच, छप्पन आपका आंसर हो जाएगा। ये आपका आंसर तैयार हो गया 56, आपका आंसर तैयार हो जाएगा, आंसर हो गया 56। चलिए अगला सवाल हम लेके चलते हैं, अगले सवाल को बनाना है। देखिए सवाल में बोला जा रहा है कोई वृत्त है, वृत्त का केंद्र तो ओ होगा, ए बी केंद्र ओ के साथ व्यास है, व्यास है यानी ए बी कोई है। उसके बाद और यहाँ पर बोला जा रहा है व्यास है और त्रिज्या ओ डी, तो ओ है तो त्रिज्या डी यहाँ पर ले लिए, ओ डी त्रिज्या ये हो गया। ए बी से लंबवत यानी ए बी से लंबवत ये नब्बे डिग्री, ये नब्बे डिग्री, तो हमको बताना यहाँ पर तो कोण, तो बताना है टू कोण बी ए डी, तो टू कोण B A D, B A D, तो बी ए डी, तो बी हो गया, ए हो गया, डी हो गया, तो टू कोण बी ए डी यानी दो कोण बी ए डी ज्ञात करना। ये नब्बे डिग्री हो गया, समकोण त्रिभुज हो गया तो ये फोर्टी फाइव हो जाएगा, फोर्टी फाइव का दोगुना बोलता है तो फोर्टी फाइव का दोगुना कितना हो जाएगा, नब्बे डिग्री आंसर हो जाएगा, यही हो गया। तो टू कोण B A D, B A D बराबर पैंतालीस होना चाहिए, पैंतालीस हो गया, दो से गुना करने बोलता है, नब्बे डिग्री आपका आंसर हो गया। इतना ही काम करना है, कुछ करना नहीं है, ये आपका आंसर नब्बे डिग्री तैयार हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को लेकर चलते हैं, अगला सवाल बनाते हैं, देखते हैं कि अगला सवाल है क्या। देखिए सवाल में बोला जा रहा है कि ये ट्रिपलेट है, ट्रिपलेट मतलब कुछ नहीं करना है, ये अनुपात दिया गया है तो इसका ट्रिपलेट अनुपात है, ट्रिपलेट अनुपात है मतलब तीन बार होना चाहिए, ट्रिपलेट मतलब तीन बार होना चाहिए, तो तीन बार कर दिए और कुछ करना नहीं है, तीन बार करना है तो वहाँ तीन एक है तो तीन बार करिए, ये हो गया चार, तीन बार कर दिया। बस इससे m का मान तो आप ज्ञात कर सकते हैं ना, m का मान ज्ञात हो जाएगा तो m square पूछता है कि m square का मान क्या होगा, तो m square का मान आप पता कर सकते हैं, आपका आंसर हो गया। आप हल कर लेंगे, इसका आंसर तैयार हो जाएगा। इसको हल करेंगे, आपका आंसर बन जाएगा। अगला सवाल आइए, अगला सवाल देखिए, देखिए इस सवाल को देखेंगे आप। चलिए रहने दिए आज इतना ही, आगे हम कल देखते हैं।